लोकसभा चुनाव के बाद देश में इस साल जहां महाराष्ट्र, झारखंड और हरियाणा में विधानसभा चुनाव होंगे, तो वहीं अगले साल की शुरुआत में राजधानी दिल्ली में भी मतदान होगा, जिसे लेकर तमाम राजनीतिक दलों ने तैयारियां तेज कर दी हैं। इन सब के बीच अब कांग्रेस में भी हलचल बढ़ गई है। Delhi Congress के वरिष्ठ नेताओं ने सोनिया गांधी से मुलाकात की है, जिसके बाद माना जा रहा है कि जल्द ही Delhi Congress को नया प्रदेश अध्यक्ष मिल सकता है। हरियाणा में इस साल विधानसभा के चुनाव होने हैं, जिसे लेकर कांग्रेस पार्टी ने अहम फैसले लेते हुए सूबे में अध्यक्ष पद की कमान कुमारी शैलजा को सौंप दी है। ऐसा करके कांग्रेस पार्टी ने बड़ा दलित कार्ड खेला है। पार्टी के इस फैसले से जहां सूबे में कांग्रेसी नेता गदगद हैं, तो वहीं दिल्ली में भी पार्टी नेताओं की खुशी देखी जा रही है। दरअसल कुमारी शैलजा की नियुक्ति के बाद अब दिल्ली में भी प्रदेश अध्यक्ष को लेकर उम्मीदें बढ़ गई हैं। कांग्रेसी नेताओं को भी लग रहा है कि अब दिल्ली में भी नए अध्यक्ष की नियुक्ति जल्द हो जाएगी। इसे लेकर एक दिन पहले दिल्ली के कई नेताओं ने सोनिया गांधी से मुलाकात भी की। पार्टी नेता सुभाष चोपड़ा और प्रभारी p c chacko कांग्रेस अध्यक्ष से मिले और उन्होंने अनुरोध किया कि अब जल्द से जल्द दिल्ली में भी प्रदेश अध्यक्ष की नियुक्ति की जाए, क्योंकि राजधानी में भी अगले साल की शुरुआत में विधानसभा चुनाव होने हैं। ऐसे में पार्टी को इस पर जल्द फैसला लेना चाहिए। आपको बता दें कि 20 जुलाई को पूर्व प्रदेश अध्यक्ष शीला दीक्षित के दुनिया से अलविदा कहने के बाद से ही ये पद खाली है और जब से सोनिया गांधी ने कांग्रेस अध्यक्ष का पद संभाला है, तभी से वो लगातार दिल्ली में पार्टी नेताओं से मुलाकात कर प्रदेश अध्यक्ष और चुनावी रणनीति पर चर्चा कर रही हैं। इसे लेकर ही बुधवार को भी राजधानी में अहम बैठक हुई। बताया जा रहा है कि अध्यक्ष पद की रेस में कई नाम आगे चल रहे हैं, जिनमें तीनों कार्यकारी अध्यक्ष हारून यूसुफ, देवेंद्र यादव और राजेश लिलोठिया के साथ साथ जयप्रकाश अग्रवाल, अरविंदर सिंह लवली, योगानंद शास्त्री का नाम आगे है। मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक इनमें से राजेश लिलोठिया के नाम पर प्रदेश प्रभारी p c chacko सख्त आपत्ति जता चुके हैं। ऐसे में अब कांग्रेस आला कमान किसके नाम पर मुहर लगाती है, ये देखना दिलचस्प होगा। db live ki report.